अगर ये तीन क्वालिटीज़ आप अपने अंदर Develop कर लोगे तो आप एक हाईली इन्फ्लुएंशियल पर्सनल बन जाओगे, एक हाईली इन्फ्लुएंशियल पर्सनालिटी बन जाओगे। Because दुनिया के सारे बड़े लोगों में, सारे महान लोगों में, सारे Great लोगों में ये क्वालिटीज़ पाई जाती है, ये तीन एटीट्यूड्स पाई जाती है। तो वीडियो मिस मत करना, एंड तक ज़रूर देखना, वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। Welcome back दोस्तों, हंड्रेड डेज Communication challenge के चौबीसवें दिन में आपका स्वागत है। You know Robert Greene world के one of the great psychologist में से एक हैं और मेरे वन ऑफ द फेवरेट्स में से एक हैं, जिन्होंने 48 laws of power, mastery, the art of seduction, 33 strategies of war, 50th law जैसी बुक्स लिखी हैं। तो Robert GREENE बताते हैं कि आपको लाइफ में तीन एटीट्यूड्स रखना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि आप एक हाईली इन्फ्लुएंशियल पर्सन बन सको, एक Great पर्सनालिटी बन सको। तो क्या-क्या है वो तीन क्वालिटीज़, क्या-क्या है वो तीन एटीट्यूड्स, चलिए जानते हैं। Attitude number one, open mindedness. Open mindedness क्या होता है? मतलब आपका दिमाग खुला होना, नए आइडियाज़ के लिए, नए विचारधारा के लिए, नए पर्सपेक्टिव के लिए आपका दिमाग ओपन होना। You know, आप थोड़ा बाहर निकलो और अपने आस पड़ोस में जाओ और लोगों से पूछो तो आपको पता लगेगा कि लोग कितने क्लोज माइंडेड हैं। उन लोगों के दिमाग में ढक्कन लगा होता है, दरवाजे लगे होते हैं। वो लोग ना कोई नए आइडियाज़ को अपने अंदर आने देते हैं अपने माइंड के अंदर, और ना ही किसी एक थॉट प्रोसेस के लिए सोच पाते हैं, नया कुछ सोच पाते हैं। ऐसा क्यों होता है? Because वो लोग क्लोज माइंडेड होते हैं। जब अगर आप open minded हो जाओगे तो आप नई नई चीज़ों को सोच सकते हो, आप एक क्रिएटिव पर्सन बन सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, आप एक क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, you know, आपके उस क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका अलग होगा, आपकी थिंकिंग अलग होगी। कोई दूसरा पर्सन अगर उसी क्वेश्चन को सॉल्व कर रहा है तो उसकी थिंकिंग अलग होगी, कोई अगर दूसरा कर रहा है तो उसका अलग होगा। तो आप अगर उन सब की थिंकिंग को जानोगे, उनसे पूछोगे, देखोगे कि क्या थॉट प्रोसेस है उनकी, अगर आप उन थॉट प्रोसेस को अपने अंदर लाओगे तो सोचिए आपके अंदर कितने आइडियाज़ आएंगे और आप कितने क्रिएटिव बन जाओगे। लोग आपको जज करते हैं, आप बाहर निकलोगे लोग आपको जज करेंगे हर एक चीज़ में। आप क्या कपड़ा पहनते हो, क्या खाते हो, क्या पीते हो, कैसे चलते हो, कैसे बात करते हो, लोग आपको हर चीज़ में जज करेंगे बिना आपके थॉट प्रोसेस को जाने, because लोगों का माइंड क्लोज होता है। फॉर एग्जाम्पल, मैंने अगर आपके परिवार के किसी सदस्य के बारे में बुराई कर दी, आप तो आप पागल हो जाओगे। आप कहोगे कि ये क्या बोल रहा है, ऐसा क्यों बोल रहे हो, ऐसा गलती कर ही नहीं सकता, मेरा भाई ऐसा गलती कैसे कर सकता है, मेरा बाप ऐसा गलती कैसे कर सकता है, मेरी माँ ऐसे गलती कैसे कर सकती है। बट you know what, दुनिया में सभी लोग इंसान हैं और गलती सभी से होती है। तो देखा आपने कि क्लोज माइंड से क्या होता है, आपको माइंड को ओपन रखना पड़ेगा, क्योंकि गलती सबसे होती है और हो सकती है, इंसान है, एट the end सबको इंसान है।
तो आपको ओपन माइंड रखना चाहिए ताकि आप नए आइडियाज़ को सोच सकें, अपने प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए नए नए तरीके को जान सकें, नए नए थॉट प्रोसेस को जान सकें। दूसरा attitude patience. Oh my God, सब्र, ये सबसे बड़ा Attitude कह सकते हैं आप इसे। You know पिछले जो जनरेशन्स होती थी, पहले ज़माने के जो लोग होते थे, हमारे मदर फादर लोग, ग्रैंड फादर ग्रैंड पेरेंट्स लोग, दादा दादी, मम्मी पापा, इन लोगों के पास बहुत ज़्यादा सब्र होता था और ये लोग किसी भी चीज़ को आसानी से सहन कर सकते थे, सब्र कर सकते थे, किसी भी चीज़ का इंतज़ार करते कर सकते थे सालों साल तक। बट आजकल के जो सो कॉल्ड जेंजीज हैं, जो टीनेजर्स हैं, हम लोगों के अंदर सब्र नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। I think मेरे अंदर भी उतना सब्र नहीं है, बट मैं सीख रहा हूँ, ये Attitude अपने अंदर धीरे धीरे लाने की कोशिश कर रहा हूँ। सब्र आपके ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको अगर कुछ भी बनना है लाइफ में तो आपको सब्र चाहिए, बिना सब्र के आप नहीं बन सकते। You know overnight सब चीज़ नहीं हो जाती है, हर एक चीज़ का प्रोसेस होता है। एक बहुत ही फेमस कोट है कि every great things takes time. मतलब दुनिया में जितनी भी Great चीज़ें हैं, दुनिया में जितने भी Great पर्सनालिटीज़ हैं, सबको बनने में टाइम लगा है। For example Taj Mahal, Great Wall of China, Pyramid of Giza, दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं सबको बनने में वक्त लगता है। आप पर्सनालिटीज़ पे आइए, doctor A P J Abdul Kalam, Alibaba के जो फाउंडर हैं Jack Ma, Nelson Mandela, Barack Obama, दुनिया की जितनी भी Great हस्तियाँ हैं सबको बनने में वक्त लगा है और सबको टाइम लगता है। ओवरनाइट कुछ भी नहीं होता। और दुनिया के सबसे अमीर इंसानों में से एक बिल गेट्स कहते हैं कि patience is the key element of success. मतलब जो सब्र है वो सक्सेस का की एलिमेंट है। अगर आपके पास Patience नहीं है, सब्र नहीं है, तो आप सक्सेसफुल नहीं बन सकते। और तीसरा Attitude fearlessness. Fearlessness को आप करेजियस भी कह सकते हैं। ओ, ये भी तो बहुत बड़ी Attitude है। आप किसी को बोलोगे कि आपके अंदर Courage नहीं है, वो गुस्सा हो जाएगा, वो पागल हो जाएगा। You know courageous, हिम्मत वाला सुनने में सबको अच्छा लगता है, बट कहीं ना कहीं हम सारे लोग डरपोक होते हैं, because हम लोगों का एक कंफर्ट जोन होता है। दुनिया के सारे लोगों का एक कंफर्ट जोन होता है, और जिसका जितना बड़ा कंफर्ट जोन होता है उसकी वो इतना बड़ा इंसान होता है और उसकी सक्सेस इतनी बड़ी होती है। तो हम लोग अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलने में हम लोगों को डर लगता है, हम लोगों को अनकंफर्टेबल सिचुएशंस में जाने में डर लगता है, डिफिकल्ट चीज़ों को करने में डर लगता है। क्यों डर लगता है? Because हमारा जो माइंड है वो हमारा सबसे अच्छा दोस्त हो सकता है, हमारा सबसे अच्छा दुश्मन हो सकता है। हमारा माइंड अनकंफर्टेबल चीज़ों को करने के लिए नहीं बना है। हमारा माइंड सिर्फ इस बात के लिए जिम्मेदार है कि हम जिंदा रह सकें। हमारा माइंड सिर्फ हमको जिंदा रखने के लिए जिम्मेदार है, उसके अलावा वो किसी और चीज़ की परवाह नहीं करता, किसी और चीज़ से उसको फ़र्क नहीं पड़ता।
तो आपको करेजियस बनने के लिए अपने माइंड को ट्रेन करना पड़ेगा, अपने माइंड को गुलाम बनाना पड़ेगा, ना कि आप खुद के माइंड के गुलाम बन जाओ। दुनिया में मैक्सिमम लोग अपने माइंड के गुलाम हैं, उनका माइंड उनसे जो भी करता है वो वही करते हैं। बट आपको अपने माइंड को गुलाम बनाना पड़ेगा ताकि आप करेजियस बन सकें, आपके अंदर fearlessness का Attitude आ सके। जब आप fearlessness और करेजियस बन जाएंगे तो आप लाइफ में ग्रोथ हासिल करेंगे और आप बहुत आगे तक जाओगे। बट आपके अंदर अगर डर समाया हुआ है, आप अगर डरपोक हो तो आप लाइफ में आगे नहीं बढ़ सकते, आप बड़े-बड़े एक्शन नहीं ले सकते, आप ज़्यादा आगे नहीं जा सकते। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, that's all from my side. ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं और कौन सा Attitude आपको अच्छा लगा वो भी बताएं, और इस वीडियो को लोगों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनके अंदर भी Attitude Develop हो। इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलता रहे। और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank you so much.